जाहिर है ये सफ़ेद बाल, हल्की सफ़ेद दाढ़ी देख के कुछ हमारे दर्शक शायद पसंद नहीं करेंगे, बट दिस इज़ मी और हमें अपने आप को बताने में कोई शर्मिंदगी नहीं महसूस नहीं होती है। एटलीस्ट कम से कम हम नकली काले लंबे बाल या नकली काली दाढ़ी तो नहीं लगा रहे हैं। खैर, आज इक्कीस अप्रैल है, आज बात होगी film Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan की, जो कि रिलीज़ हो चुकी है। खुशी की बात तो खैर ये है कि चार साल के बाद पहली बार SALMAN KHAN साहब की कोई ईद रिलीज़ आ रही है बड़े पर्दे पे। जाहिर है दो साल बीच में कोविड के कारण गए थे और अब ये फिल्म आ चुकी है। और फिल्म पे बात करने से पहले हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिएगा and don't forget to press the bell icon. Film Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan, it is the official Hindi remake of two thousand fourteen Tamil film Veeram, जो कि हमने नहीं देखी है। और सच बताए तो आज इस हिंदी फिल्म देखने के बाद uh, हमारी कोई ओरिजिनल फिल्म देखने की इच्छा ही नहीं है। फिल्म पे बात करने से पहले मैं एक बात कहूँगा कि दो हफ्ते पहले जब इसका ट्रेलर लॉन्च हुआ था, उस दौरान SALMAN KHAN साहब ने एक बात का जिक्र किया था कि ये जो गाना है नैयो लगदा, ये दस साल पहले रिकॉर्ड किया गया था पुलक मुच्छल पलक मुच्छल और कमाल खान साहब ने। और ये गाना SALMAN KHAN साहब इस फिल्म में डालना चाहते थे, लेकिन कुछ लोगों ने उन्हें एडवाइस दी कि नहीं, कि ये जो गाना है ये आज के युग के हिसाब से सूटेबल नहीं है, ये तो एटीज़ और नाइन्टीज़ का है। लेकिन भाई अपनी ज़िद पे अड़े रहे और उन्होंने फैसला लिया कि नहीं, ये मेरी फिल्म है और you know उन्हें पसंद आया तो वो ये गाना लेंगे। तो कहीं ना कहीं ऑब्वियसली ये जो है you know ये जो चीज़ है वो आपको दिखा, ये जताता है कि that why mister SALMAN KHAN is a superstar. और जब एक सुपरस्टार कहता है, you know literally मैं कहूँगा कि जब SALMAN KHAN साहब की बात आती है तो उन्होंने उनका जो कहा है वो लिटरली पत्थर की लकीर है। तो खैर अब लगता है इसी एटीट्यूड के साथ ये film Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan बनाई गई है। वैसे तो खैर Director Director क्रेडिट्स में Farhad Samji का नाम है, बट अब ये उन, उन्होंने कितनी डायरेक्ट की है अब ये तो खैर it is as good, it's a good guess मैं ये कहूँगा, बल्कि it won't be wrong to say that mister SALMAN KHAN is the karta dharta of Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan. तो खैर कहानी के बारे में अगर आपने ओरिजिनल फिल्म देखी और नहीं भी देखी है वीरम, तो मैं बस कहूँगा कि उसकी कहानी आप Wikipedia पे पढ़ लो, बिकॉज तकरीबन बिल्कुल वैसी ही कहानी इस Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan में दिखाई गई है। परफॉर्मेंस की अगर मैं बात करूँ तो फिल्म में एक डायलॉग है भाईजान, that's played by mister SALMAN KHAN. Second half में वो Venkatesh साहब who is playing the character of Bala, उनसे कहते हैं कि अगर आ, काम नहीं करेंगे तो खाएंगे कैसे। बस आ, मैं एक चीज़ ऐड करना चाहूँगा, बात तो सही है बट ये ज़रूरी नहीं है कि आपको खाना नहीं मिलेगा, आ, खाना मिलेगा, आपको काम करो, बट सवाल ये होना चाहिए कि काम अच्छा हो या बुरा हो, खाना फिर भी मिलेगा। और कुछ यही हमें देखने को मिलता है because you know SALMAN KHAN साहब के मन में जो आता है वो जिन्हें कास्ट करना चाहते हैं वो कर लेते हैं।
तो खैर अगर कम शब्दों में इसकी कहानी के बारे में कहूँ तो एक इंसान है भाईजान, जिसका कोई नाम नहीं है, जिसकी कोई पहचान नहीं है, लेकिन उसके तीन भाई हैं, लव, कुश और मो। और भाईजान एक अनाथ है और उन्होंने इन तीन बच्चों को, जो फेलो अनाथ बच्चे हैं, जब कई साल पहले जब अनाथालय में आग लग गई थी तो भाई साहब ने इन्हीं की देखभाली की थी। इन तीनों को जो बड़े होने के बाद ही पता चलता है कि इनके जो बड़े भैया है वो उनके सगे नहीं है, बल्कि ये चारों भी एक दूसरे के सगे नहीं है, they are not biological brothers. और ये जो तीन भाई है, लव, खुश, मो, और इन्हें तीन लड़कियों से प्यार हो जाता है, जिसके अंदर एक है Shehnaaz Gill, Palak Tiwari and another new actor. और अब मुसीबत ये है क्योंकि ये तीनों भाई, छोटे भाई बड़े भैया भैया की बहुत रिस्पेक्ट करते हैं और उन्हें डर है कि अगर ये ये शा, शादी कर लेंगे तो इनके भाईजान का क्या होगा। सबसे पहले तो SALMAN KHAN साहब का नाम इस फिल्म में भाईजान क्यों है, वो भगवत गीता बायहार्ट है उन्हें, लेकिन उन्हें भाईजान क्यों बोलते हैं इस चीज़ का कोई जिक्र किया गया नहीं है। तो कहानी बस यही है, मैं कहूँगा कि एक तरफ फैमिली, जो इसके मेन है, इसका कोर मैसेज है वो है फैमिली और फैमिली वैल्यूज़ का। और you know यहाँ पे भाईजान है, उनके तीन भाई है, और फिर उनके ज़िंदगी में एक लड़की आती है Bhagya, that's played by Pooja Hegde. और you know भाग्य ऐसी है कि उनके एक ब्रदर है बाला, मिस्टर Venkatesh, और वो बिल्कुल वायलेंस को पसंद नहीं करते हैं। तो खैर फिल्म में और भी कुछ खिचड़ी है, जब आप देखेंगे तो आपको बेहतर पता चलेगा। But you know it doesn't, सच कहे तो स्टोरी में कोई इतना दम नहीं है। हाँ, फैमिली वैल्यूज़ की बात होती है, but the way the screenplay is written बहुत ही बहुत ही मैं कहूँगा बुरा है। You know बस एक पॉजिटिव ये चीज़ कहूँगा कि स्क्रीन प्ले और परफॉर्मेंसेज इतनी बुरी है uh, कि आफ्टर अ वाइल आपको काफ़ी हंसी आती है। बल्कि फिल्म का जो पहला हाफ है उसमें ज़्यादातर आप हंसते रहेंगे कि कहने के लिए तो ये एक फैमिली ड्रामा है, एक्शन फिल्म है, uh, लेकिन जिस अंदाज में ये बनी गई है आपकी हंसी नहीं छूटती। तो in some way it is an unintentional comedy. SALMAN KHAN साहब का बस ये कहूँगा कि अब वो 57 के हो गए हैं, उन्हें अब मान लेना चाहिए कि वो बीस गबरू जवान नहीं है। You know there are limitations. आप you know और उनके चेहरे में भी आपको एक वो थकान या जो वेयर एंड टेयर वो दिखता है। और किसी भी एंगल से SALMAN KHAN साहब और Pooja Hegde की जोड़ी ये बिल्कुल नहीं जमती है, बल्कि Pooja Hegde उनकी बेटी लगती है। और अगर कहना तो नहीं चाहिए लेकिन पूरा Pooja Hegde looks more younger than the likes of Shehnaaz Gill and maybe even Palak Tiwari, या फिर पलक तिवारी की वो बहन लग रही है। तो खैर ये हिंदी फिल्म है जहाँ पे एक साठ साल का हीरो वो एक बीस या तीस साल की लड़की से रोमांस कर सकता है। और बाकी एक्टर्स की बात करूँ जिसके अंदर राघव जुयल है, सिद्धार्थ निगम है और जस्सी गिल है, तो इन्हें तो बस SALMAN KHAN योजना द्वारा काम मिल गया है, या इसी इस चीज़ में Shehnaaz Gill, पलक तिवारी वो भी सब इन्हीं में शामिल हो जाते हैं। मुझे समझ नहीं आता कि SALMAN KHAN साहब you know इतने साल इंडस्ट्री में बिताने के बाद अब उन्हें समझ आना चाहिए कि you know कि वो पहले जैसे वांटेड जैसे या रेडी जैसी एक्शन फिल्म्स अब वो उतनी आसानी से या उतनी बेबाकी से नहीं कर सकते। एज हैज़ इट्स लिमिटेशंस। उनका चेहरा भी अगर आप देखेंगे तो no that wear and tear उनके चेहरे पे दिखती है। और एक्शन सीन्स की बात इतना कहूँगा कि जो हमारा दिल्ली मेट्रो है वो काफ़ी नाराज़ होगा, बिकॉज इस फिल्म इस फिल्म में कुछ ऐसे सीन है जैसे दिखाया गया कि दिल्ली मेट्रो सर्विसेज जो है उनके जो ट्रेन्स है उसके कांच तो बिल्कुल बिल्कुल दुबले पतले हैं कि एक उंगली पंच मारो और टूट जाएंगे। कुछ ऑब्वियसली जाहिर है कुछ लॉजिक डिफाइंग एक्शन सीन्स है। एक और एक हैरानी बात यह है कि कैसे एक नहीं मेरे ख्याल से दो बार मेट्रो स्टेशन में भर भर के गुंडे आते हैं और जहाँ पे आम ज़िंदगी में दर्शक को जब मेट्रो स्टेशन पे जाता है तो उसकी रोज़ सिक्योरिटी चेक होती है, यहाँ पे वो गुंडे अपने साथ कुल्हाड़ी और बड़े बड़े खंजर लेके आ जाते हैं। So that's the kind of action you will get to see. और इसका जो फाइनल एक्शन वो बस ऐसा है कि ना सिर्फ SALMAN KHAN बट जो दर्शक है उसे देख के वो भी अपना सर दीवार पे ऐसे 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 मारने वाले हैं, you know. और Pooja Hegde का बस इतना कहूँगा कि कंपेयर टू मोहनजोदारो कम से कम इस फिल्म में उनको देख के लगा कि शायद वो एक्टिंग का प्रयास कर रही है, लेकिन जो बाकी एक्टर्स है उनके बारे में ना बात करें तो you know बेहतर होगा। हाँ, जो वेटरन एक्टर है Venkatesh, जो कि SALMAN KHAN से 10 साल उम्र में बड़े हैं, उनका काम मेरे ख्याल से ओके है, लेकिन क्लाइमैक्स सीन में वो भी काफ़ी हैमिंग करते हैं। फिल्म की जो सबसे मैं कहूँगा कमज़ोर कड़ी है apart from its story screenplay, वो है इसके विलन्स, जिसमें बॉक्सर Vijender Singh है और दूसरी तरफ है Jagapathi Babu. अब एक विलन जो है, ये फिल्म दिल्ली से शुरू होकर फिर बाद में हैदराबाद जाती है, क्योंकि जाहिर है भाईजान SALMAN KHAN और भाग्य Pooja Hegde के बीच में प्यार हो जाता है और इन दोनों का काम मैं कहूँगा बहुत ही बहुत ही कमज़ोर है और ये दोनों एक दूसरे को कंपटीशन देते हैं in terms of the ham fest. Vijender Singh की बात करूँ तो मुझे याद है कई साल पहले एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में उनसे अक्सर पूछा जाता था कि आप तो इतने अच्छे दिखते हैं, आप क्यों एक्टिंग क्यों नहीं करते, और वो हमेशा कहते थे कि भाई मुझे कोई शौक नहीं है, मैं बॉक्सर हूँ, मुझे बॉक्सर रहने दो। तो अब क्या मजबूरी हो गई कि उन्हें इस फिल्म में काम करना पड़ा। और बस इतना कहूँगा कि उनके मुक्के तो अच्छे हैं बट उन्हें एक्टिंग का ए भी नहीं आती एंड ए भी नहीं आता। And the same goes for mister Jagapathi Babu, जिन्हें हम पहली बार देख रहे हैं, लेकिन उनकी परफॉर्मेंस ऐसी है कि उन्हें बेस्ट, उन्हें तो अवार्ड मिलना चाहिए for the worst performance this year. Coming back to mister SALMAN KHAN, कहीं नहीं नो भले ही ये एक रीमेक हो Veeram की, लेकिन भाईजान के कुछ इस कैरेक्टर का जो है ना, कहीं ना कहीं it is very relatable to mister SALMAN KHAN himself. बल्कि it won't be wrong to say कि कहीं ना कहीं इस कहानी में आपको SALMAN KHAN साहब की जीवनी दिखती है। जैसे कि भाईजान की भी शादी नहीं हुई है, सलमान की भी शादी नहीं हुई है, और भाईजान की कई साल पहले एक सीरियस रिश्ता था जो ऑब्वियसली तब्दील नहीं, रिश्ता शादी में वो तब्दील नहीं हो चुका, जाहिर है उसके बारे में बात करने की ज़रूरत नहीं है। इस फिल्म में उन्होंने बेसिकली दिखाया है कि भाईजान का एक पुराना रिश्ता था 1989 में, और उस रोल में उन्होंने येस्टर एक्ट्रेस भाग्यश्री को दिखाया गया है।
और you know अब इस फिल्म में भाग्यश्री भी है, उनके पति भी है हिमालय, और उनके बेटे अभिमन्यु को भी एक छोटा सा कैमियो रोल है। और बस ये कहूँगा कि जब आप इन चीज़ों को देखते हैं और आप डेफिनेटली कहीं ना कहीं SALMAN KHAN की पर्सनल लाइफ से भी ये रिलेट करती है। और आगे जाके फिर जो हमारे Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan के भाईजान हैं वो गाता गाना गाते हैं, उन्हें गाना पसंद है और वो चीज़ SALMAN KHAN साहब ने भी इससे पहले अपनी कुछ फिल्मों में गाना गाया है। तो there are elements you know to this character which you know are very very close to SALMAN KHAN, जिसे सोच के आपको लगेगा कहीं ये उनकी खुद की जीवनी नहीं। But apart from these things you know film में कुछ नहीं है। और uh, बस और ये फिल्म काफ़ी लंबी है, करीब ढाई घंटे की फिल्म है, two hours twenty four minutes to be precise. और बस इतना है कि अगर आपको एक serious drama, serious family drama, action film देखनी है and if it turns into a unintentional comedy, तो उसका ये एक प्राइम एग्जाम्पल है। You know film के गाने भी कुछ दमदार नहीं है, बाकी परफॉर्मेंसेस में भी Pooja Hegde का you know बस compare to Mohenjodaro she at least उन्होंने कोशिश की यहाँ पे एक्टिंग करने के लिए। वेटरन एक्टर जो SALMAN KHAN से दस साल बड़े हैं Venkatesh, वो थोड़ी शुरू में अच्छा करते हैं लेकिन एंड में जाके वो भी हैमिंग करते हैं। ओवरऑल फिल्म का you know कहने के लिए तो फैमिली के लिए बनी गई है, बट मुझे नहीं लगता कि इस ये फिल्म जैसी बनी है कि ये किसी भी फैमिली को भाएगी। बस इतना कहूँगा कि मुझे याद है कि जब फिल्म राधे आई थी तो उस दौरान काफ़ी उस फिल्म मैंने देखी तो नहीं है, बट उस फिल्म की काफ़ी ट्रोलिंग हुई थी और उस दौरान एक हमने बहुत ही हिलेरियस कमेंट पढ़ा था जिसमें किसी ने लिखा था, प्रिज्यूमेबली अ SALMAN KHAN फ़ैन, कि भाई ये इस फिल्म दिखाने से अच्छा आप हम चारों को सड़क पे लिटा देते और आप हम पे हमारे ऊपर गाड़ी चला दो। तो बस यही कहूँगा, कुछ कहीं ना कहीं वही एक्सप्रेशन शायद SALMAN KHAN के जो डाई हार्ट फैंस हैं वो उन्हें फिर से यू नो यही चीज़ महसूस होगी Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan देख के। बस इतना कहूँगा कि थैंकफुली ये फिर ये फिल्म देखने के बाद हमारी तो जान नहीं गई, लेकिन बाकी दर्शकों का क्या होगा ये तो खैर भगवान ही जाने। रही बात रेटिंग की, तो हम देते हैं इस फिल्म को पाँच में से एक स्टार।